से लालू प्रसाद यादव सरकार में आए हैं, तब से ऐसी कोई परीक्षा नहीं है, ऐसी कोई भर्ती नहीं है जिसमें भ्रष्टाचार नहीं। भाई, आप जिस तरीके से कह रहे हैं, न उस तरीके से नंबर्स की वैकेंसी आ रही है और न उस तरीके के रिजल्ट्स आ रहे हैं। लालू प्रसाद यादव की सरकार में रहने का मतलब होता है भ्रष्टाचार, गड़बड़। लालू प्रसाद यादव और राष्ट्रीय जनता दल का मतलब ही होता है फर्जीवाड़ा।
नमस्कार, NBC 24 देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अभिषेक। देखिए, बिहार के शिक्षक अभ्यर्थी नीतीश सरकार से नाखुश है, ऐसे में अब रिवाइज रिजल्ट की मांग कर रहे हैं और इसको लेकर तीन दिवसीय धरना प्रदर्शन पर गर्दनीबाग धरना स्थल पर बैठ गए हैं। मांग जो है रिवाइज रिजल्ट की है। ऐसे में हमारे साथ बात करने के लिए बीजेपी प्रवक्ता कुंतल कृष्णा है, जुड़ेंगे, बात करेंगे। कुंतल जी, लगातार अभ्यर्थियों में आक्रोश से अब जाकर रिवाइज रिजल्ट की मांग कर रहे हैं और तीन दिवसीय धरना प्रदर्शन अभ्यर्थी कर रहे हैं जो बिहार के शिक्षक अभ्यर्थी हैं।
जब से लालू प्रसाद यादव सरकार में आए हैं, तब से ऐसी कोई परीक्षा नहीं है, ऐसी कोई भर्ती नहीं है जिसमें भ्रष्टाचार नहीं हुआ हो, जिसमें गड़बड़ी नहीं हुई हो। तो ये शिक्षक भर्ती परीक्षा तो कोई अपवाद नहीं है। लालू प्रसाद यादव के सरकार में रहने का मतलब होता है भ्रष्टाचार, गड़बड़ी। शिक्षक अभ्यर्थियों की जो मांग है, उस मांग पे सरकार को जांच करवानी चाहिए और अगर आवश्यकता पड़े तो रिवाइज रिजल्ट निकालना चाहिए। क्योंकि भाई, आप जिस तरीके से कह रहे हैं, न उस तरीके से नंबर्स की वैकेंसी आ रही है और न उस तरीके के रिजल्ट्स आ रहे हैं। कहीं ना कहीं तो प्रॉब्लम है। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि बिहार सरकार की तरफ से एक कॉन्स्टिट्यूशनल एजेंसी, एक संवैधानिक संस्था बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन इस परीक्षा को कंडक्ट कर रही है और बीपीएससी के ऊपर अगर किसी तरीके का सवाल उठ रहा है, उनके रहते हुए बीपीएससी के इन्वॉल्वमेंट के बाद अगर रिजल्ट्स पे कोई सवाल उठ रहा है, तो इन सारी शंकाओं का निवारण तो करना पड़ेगा सरकार को, क्योंकि ये बिहार की शाख का सवाल है।
जी। अभ्यर्थी फर्जीवाड़ा का आरोप लगा रहे, कह रहे हैं कि पहले सबको बहाल कर लिया गया, फर्जियों को शामिल करवा दिया गया, उनको बहाली दे दी गई, औपबंधिक नियुक्ति पत्र दे दिया गया, अब उनको निकाला जा रहा है। ऐसे में रिवाइज रिजल्ट जारी होना चाहिए।
लालू प्रसाद यादव और राष्ट्रीय जनता दल का मतलब ही होता है फर्जीवाड़ा।
जी।
भ्रष्टाचार और फर्जीवाड़ा लालू प्रसाद यादव और राष्ट्रीय जनता दल के पूरक शब्द हैं। जहां लालू प्रसाद यादव और राष्ट्रीय जनता दल का नाम आएगा, वहां पे भ्रष्टाचार और फर्जीवाड़ा होगा ही होगा। और अभी ये जो भर्तियां हुई हैं, वो भी लालू प्रसाद यादव और राष्ट्रीय जनता दल के सरकार में शामिल होने के बाद ही हुई हैं। तो ये माना जा सकता है, ये माना जा सकता है कि फर्जीवाड़ा हुआ हो।
जी।
इसकी जांच करानी चाहिए सरकार को, इसकी जांच करानी चाहिए, निष्पक्ष जांच हो इस बात की, और इस शंका का निवारण होना चाहिए।
जी। बीजेपी खड़ी है अभ्यर्थियों के हित में, जिस तरीके से बातें सामने निकल के आ रही है उसको देखते हुए अभ्यर्थी जिस तरीके से मांग कर रहे हैं उसको लेकर क्या बीजेपी अभ्यर्थियों की आवाज उठाएगी?
भारतीय जनता पार्टी किसी भी भ्रष्टाचार के खिलाफ है।
जी।
और अभ्यर्थी अगर भ्रष्टाचार का, फर्जीवाड़ा का ये लगा रहे हैं आरोप, तो भारतीय जनता पार्टी चाहेगी कि उन भ्रष्ट लोगों को, उन फर्जी लोगों को, फर्जीवाड़ा को बढ़ावा देने वाले लोगों को जल्द से जल्द पकड़ा जाए और उनकी जगह जो है जेल, वो जेल में नजर आए।
जी। जी। कुंतल जी, कई सारी विसंगतियां आ रही है, ऐसे में तीन अटेम्प्ट से ज़्यादा वो अभ्यर्थी परीक्षा नहीं दे पाएंगे शिक्षक अभ्यर्थी जो है, इसको लेकर अभ्यर्थी मांग कर रहे हैं कि तीन ही अटेम्प्ट क्यों हमें मौका दिया जा रहा है।
बिहार की सरकार जिसमें लालू प्रसाद यादव और राष्ट्रीय जनता दल शामिल है,
जी।
उसकी मंशा में हमेशा से खोट रही है। राष्ट्रीय जनता दल जिस सरकार में शामिल है, वो सरकार अगर कोई काम कर रही है तो आप मान के चलें कि वो भ्रष्टाचार का नया रास्ता ढूंढ रही है।
जी।
चूंकि बिहार की सरकार की मंशा शुरू से ही गड़बड़ थी शिक्षक भर्ती परीक्षा को देखते हुए, इसीलिए इस तरह की विसंगतियां तो आएंगी ही आएंगी, इस तरह की परेशानियां आएंगी ही आएंगी।
जी।
भारतीय जनता पार्टी का वायदा है, सरकार में आने के बाद इन सभी विसंगतियों पर जांच होगी।
देखिए, सरकार अगर भारतीय जनता पार्टी की आएगी तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से विसंगतियां आ रही है उस सभी विसंगतियों की जांच होगी। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और राष्ट्रीय जनता दल पर जमकर निशाना साध रहे थे शिक्षक नियुक्ति को देखते हुए कुंतल कृष्णा, भाजपा प्रवक्ता कुंतल कृष्णा ने यह साफ कहा है कि जिस सरकार में राष्ट्रीय जनता दल शामिल होता है उस सरकार में कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार जरूर होता है। ऐसे में कई सारा भ्रष्टाचार जो है कहीं ना कहीं राजद किया है और राजद पार्टी के द्वारा फिर से एक बार शिक्षक बहाली में भ्रष्टाचार किया जा रहा है। ऐसे में अभ्यर्थी जिस तरीके से रिवाइज रिजल्ट की मांग कर रहे हैं, उसको लेकर कुंतल कृष्णा जमकर बिहार सरकार पर, नीतीश सरकार पर और बीपीएससी आयोग से लेकर शिक्षा विभाग तक पर निशाना साधते थे। वहीं राजद पर निशाना साधते हुए क्या कुछ करते आपने सुना है। रिवाइज रिजल्ट की मांग कर रहे थे, अभ्यर्थियों के समर्थन में थे। और भी तमाम खबरों के लिए एनबीसी 24 के साथ बने रहे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, पेज को लाइक करें। पटना से सहयोगी अमित के साथ अभिषेक।